एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SDCTC में। आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं Economics subsidiary के Syllabus के बारे में, अर्थात इसके पाठ्यक्रम के बारे में B.A Part 1 के स्टूडेंट के लिए। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि कुल मिला के Economics के सब्सिडरी या जनरल पेपर में जो है कुल मिला के 8 चैप्टर है और इसके अंतर्गत आपको पेपर 1 का अध्ययन करना होता है और इस पेपर 1 का नाम है इंडियन Economics अर्थात भारतीय अर्थव्यवस्था। इसमें कुल मिला के कुल 8 चैप्टर हैं। तो पहला चैप्टर जो है आप सभी के, अ, अ, सब्सिडरी Syllabus के अकॉर्डिंग वो है भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताएं। दूसरा चैप्टर है भारत की राष्ट्रीय आय। भारत की राष्ट्रीय आय के अंतर्गत आपको क्या-क्या पढ़ना है, अ, राष्ट्रीय आय की का विकास और संरचनात्मक परिवर्तन। तीसरा जो चैप्टर है वो योजनाओं के अंतर्गत कृषि कार्य का विकास, ठीक है। तो इसी चैप्टर के अंतर्गत हरित क्रांति, कृषि वित्त, भूमि सुधार और कृषि से जुड़े श्रमिकों की समस्या एवं उनके उपाय की को पढ़ना है। चौथा जो चैप्टर है वो है योजनाओं के अंतर्गत औद्योगिक विकास, जिसके अंतर्गत आपको पढ़ना है औद्योगिक नीति 1956 एवं 1961। और दूसरी जो चीज़ पढ़नी है आपको सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के विकास एवं उनकी समस्याएं। और तीसरा जो चीज़, अ, पढ़ना है आपको इसी चैप्टर के अंतर्गत, अ, लघु उद्योग के उद्यमों की भूमिका एवं समस्याएं। अगला चैप्टर जो है 5 नंबर चैप्टर भारत का विदेश व्यापार से संबंधित है और इसके अंतर्गत भी आपको, अ, 2-3 पॉइंट्स जो है पढ़ने हैं। वो है पहला भारत के विदेशी व्यापार का प्रवृत्ति, रुझान या प्रवृत्ति बोल सकते हैं उसको। दूसरा जो च-, दूसरा जो चीज़ आपको इसी चैप्टर के अंतर्गत वो पढ़ना है वो भारत के निर्यात, आ, भारत में निर्यात उद्योग। अब इसके बाद बा-, बारी है छठे चैप्टर की। तो छठा चैप्टर है भारत में गरीबी एवं बेरोजगारी की समस्या और योजनाओं, अ, सातवां चैप्टर है योजनाओं के अंतर्गत मूल्य की प्रवृत्ति। और आठवां, आठवां और अंतिम चैप्टर है जनसंख्या की समस्या एवं जनसंख्या नीति। इस प्रकार से जो है Economics subsidiary का ये, अ, Syllabus था जो आप सभी ने इस video में जाना। उम्मीद है ये आपके एग्ज़ाम में काफ़ी आपकी मदद करेगा।